आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
दोस्तों हमारे सामने प्रश्न दिया गया है कि सत्यता की जांच करें। यहाँ दिया है डी वाई बटे डी एक्स धन पी वाई बराबर Q के रूप वाला अवकल समीकरण जिसमें P तथा Q अचर अथवा केवल x के फलन है। प्रथम कोटि रैखिक अवकल समीकरण कहलाता है। तो हमें बताना है कि यह कथन सत्य है अथवा नहीं है। तो यहाँ पर दोस्तों यदि हम बात करें रैखिक अवकल समीकरण के लिए तो वह हमारे परतंत्र राशि पर निर्भर करता है। परतंत्र राशि तात्पर्य यहाँ हम देख सकते हैं, यहाँ जो x हमारा है वह स्वतंत्र है तथा y जो हमारा है वह परतंत्र है। अर्थात यह जो हमें रैखिक समीकरण दिखाई देगा, यहाँ पर यह यह जो समीकरण है वह हमारे x पर उसके रैखिक होने या अरैखिक होने पर निर्भर नहीं करेगा, क्योंकि स्वतंत्र राशि है, यह इसके परतंत्र राशि y पर केवल और केवल निर्भर करेगा। यदि हमारे पास जो अवकलज है उसकी कोटि एक हो, यदि अवकलज की कोटि एक हो तो वह रैखिक समीकरण होता है और यह इस रूप में हमें दिखाई देता है, ए गुणित dy बटे डी एक्स धन बी वाई बराबर सी। यह हमें इस प्रकार दिखाई देता है। यहाँ हम देख सकते हैं कि यहाँ पे जो अवकलज है इसका कोटि हमें कितना दिखाई दे रहा है, इसका कोटि एक दिखाई दे रहा था। अवकल समीकरण की जो कोटि है वह एक है। तो इस स्थिति में यह हमारा क्या कहलाएगा, रैखिक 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 अवकल समीकरण, रैखिक अवकल समीकरण कहलाएगा। और यहाँ यदि हम पूरे को भाग दे दें ए से तो क्या आ जाएगा यहाँ, बी बटे ए वाई बराबर सी बटे ए, और बी बटे ए को P से प्रदर्शित करें व सी बटे ए को Q से प्रदर्शित करें तो यहाँ से आ जाएगा dy बटे डी एक्स धन पी वाई धन सॉरी पी वाई बराबर Q। यह हमें इस प्रकार दिखाई देगा। तो यह भी हमारा क्या होगा था, यह भी रैखिक अवकल समीकरण ही होगा। और यहाँ जैसे कि हमने कहा था कि यह केवल और केवल परतंत्र राशि पर रैखिक अरैखिक होना निर्भर करेगा, स्वतंत्र पर नहीं करेगा। तो x का कुछ भी घात हो, कुछ भी मान हो, उस पर निर्भर नहीं करेगा तथा y वह उसके अवकलजों पर अवकलजों पर निर्भर करेगा। इसकी कोटि जैसा कि हम देख सकते हैं, यदि एक हो तो इस स्थिति में रैखिक अवकल समीकरण होगा। तो यह भी हमारा क्या है, एक रैखिक अवकल समीकरण है। इसे हम लिख लेते हैं रैखिक अवकल समीकरण। और यहाँ से हम कह सकते हैं कि कथन सत्य है। हम लिखेंगे यहाँ पर अतः अतः कथन सत्य है, कथन सत्य है। तो उम्मीद है आप लोग यह सवाल समझ में आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।